Hello friends and welcome to the Exams Made Simple and we are back again with the Hindu complete newspaper analysis for 1st of March 2022. एक मार्च 2022 का The Hindu newspaper analysis देखेंगे। शुरू करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट ये रहेगी कि हज़ार लाइक्स का जो हमने टारगेट बनाया है उसको पूरा करने में मदद करें। Please do like it, please do share it and please do comment on it. अगर आपको पसंद आता है तो आप तारीफ में दो शब्द भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, हमें कोई दिक्कत नहीं रहती। तो I hope you will help us in that. Start करते हैं सबसे पहले आज के प्रीलिम्स क्वेश्चंस के साथ, जो कि आपको प्रीलिम्स ऑब्जेक्टिव में मदद करेंगे, उसकी प्रिपरेशन में मदद करेंगे, आपको एक तैयार करेंगे एक अच्छे एस्पिरेंट के रूप में। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल, consider the following statements regarding seals during the Indus civilization. Indus civilization की सील्स के बारे में पहला सवाल है। I hope आप लोग इसका आंसर करने में करेंगे। पहला सवाल है, the seals were mostly made up of copper with realistic rendering of animals on those seals. दूसरा स्टेटमेंट है, the purpose of producing seals was mainly commercial. तीसरा स्टेटमेंट है, the Harappan seals was a square plaque two into two square inches. तो आपको बताना है कि कौन से स्टेटमेंट्स इनमें से सही है regarding the Harappan seals. I hope you will try to answer this. Question number two की तरफ मूव करते हैं। दूसरा सवाल है, rock paintings have been discovered in which of the following places. इनमें से कौन से प्लेसेस में रॉक पेंटिंग्स मिली हैं? First is Kumaon hills, second is Lakhudiyar, third is Lenyadri caves. तो आपको बताना है कि इनमें से कहाँ कहाँ आपको रॉक पेंटिंग्स मिली हैं। तो these are the things. Options है one and two, two only, two and three या one two and three. Question number third is, with reference to the administration of Palas and Pratiharas the term Uparika refers to. Uparika terms इनमें से किसको रिफर करता है पाला प्रतिहारा किंगडम के टाइम पे? तो these this these are the three questions. I hope you will try to answer. Attempt करिए अपनी तरफ से, जितने सही हो जित, देखा जाएगा बाद में, है ना। तो अब मैं आंसर्स आपको बता रहा हूँ, अगर आपने अटेम्प्ट नहीं किया है तो पॉज कर लीजिए, अटेम्प्ट कर लीजिए और जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि कितने आपने सही किए। पहला सवाल है कि इनमें से सील्स के रिगार्डिंग कौन से स्टेटमेंट सही थे, तो जिसका करेक्ट आंसर है टू एंड थ्री। तो पहला स्टेटमेंट जो है वो गलत है, क्योंकि जो मोस्टली जो सील्स हैं they are made up of steatite and occasionally of agate, chert, copper, faience and terracotta. तो मतलब कि मोस्टली ये स्टीटाइट की मिली है, बल्कि अगर आपको सिनौली का पूछा जाएगा ना, अगर सिनौली का पूछा जाए तो उसमें कॉपर का बहुत बहुत ज़्यादा डेवलप्ड काम देखने को मिलता है, है ना। लेकिन हड़प्पा में आपको बिल्कुल ऐसा कॉपर का बहुत ज़्यादा सील्स आपको नहीं मिलेगा, मोस्टली आपको स्टीटाइट का सील्स मिलेगा, है ना। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा तीसरा बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, answer will be two and three. दूसरा सवाल था केव पेंट रॉक पेंटिंग्स इनमें से कहाँ कहाँ मिली हैं, तो तीनों ही जगहों पर रॉक पेंटिंग्स मिली है, चाहे वो कुमाऊँ हिल्स हो, चाहे वो लखुडियार हो, चाहे वो आपका लेन्याद्री केव्स हो। अब आपको ये तो पता है ना कि जो लखुडियार है वो रिवर सुयाल नदी के किनारे है। ये आपको इसलिए बता रहा हूँ मैं क्योंकि अगर आपसे यूपीएससी पूछता है तो पूछ सकता है ये चीज़, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ये एनसीईआरटी का दिया है। तो सुयाल रिवर, या याद रखिएगा, ये मैं एक्स्ट्रा फैक्ट आपको बता रहा हूँ, सुयाल रिवर है, वहीं पे आपका लखुडियार है एंड, uh, अल्मोड़ा, अल्मोड़ा के रीजन के पास ही है वैसे बेसिकली आपको, तो यहाँ आपको याद है। लेनियाद्री केव्स आपकी महाराष्ट्र में है ना, these are in Maharashtra. Lenyadri caves कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। और कुमाऊं हिल्स हम सब जानते हैं। कुमाऊं हिल्स कहाँ पर? चलो आप बताएं, गढ़वाल कुमाऊं हिल्स कहाँ पर है? तो इसका आंसर 1 2 3। तीसरा सवाल है विद रेफरेंस टू पाला प्रतिहारा, जो टर्म है उपारिका वो किसको रेफर करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, हेड ऑफ अ भुक्ति और प्रोविंस। भुक्ति या, अ, प्रोविंस का हेड जो होता था उसको उपारिका बोलते थे। थोड़ा मैंने यहाँ पे नीचे सारे लिख दिए हैं। अ, प्रोविंस को भुक्ति बोला जाता था, उसके गवर्नर को उपारिका कहा जाता था, डिस्ट्रिक्ट को मंडल या विषय कहा जाता था, और हेड जो होता था डिस्ट्रिक्ट का उसको विषयपति कहा जाता था। तो याद रखिएगा जो टर्म्स है पाला वाले टाइम में, प्रोविंस को भुक्ति कहते थे, गवर्नर को उपारिका उसके, और डिस्ट्रिक्ट जो होता था उसको मंडल या विषय बोलते थे, और जो उसका हेड होता था उसको विषयपति बोलते थे, ठीक है ना। एंड जो भुक्ति रहती थी that was placed under the charge of Uparika. तो I hope you got clarity, कुछ नया ही सीखने को मिला होगा आपको, I am sure. आगे मूव करते हैं, mains question of the day देखते हैं। Mains question of the day है high speed railway project can be revolutionary. High speed railway project can be revolutionary, discuss the statement in the lights of silver line project of Kerala. तो आपको इसको डिस्कस करना है in the lights of silver line project of Kerala. Silver line project जो है वो भी हाई स्पीड प्रोजेक्ट है केरला का, और उसका काफ़ी अपोज चल रहा है, लेकिन मैंने जो क्वेश्चन दिया उसमें लिखा है कि high speed railway can be revolutionary, discuss this statement. तो आपको डिस्कस करते समय सारे प्रोज कॉन्स दोनों ही देखने पड़ेंगे, ऐसा नहीं होता कि आप सिर्फ प्रोज प्रोज या उसको प्रूफ करके आ जाओ, है ना। तो that is the thing basically you have to answer in this question. I hope you will write the answers. बहुत अच्छे अच्छे आंसर आप लोग लिखते हैं। अदिति का आंसर मैंने देखा था, आरजू का आंसर मैं देखा है मैंने, और, अ, मतलब बहुत ही अच्छा आप लोग आंसर लिख रहे हैं। Keep writing that, do write the answers. Yash का आंसर मैंने देखा था, मैंने आपको बताया था। तो keep writing that, you will definitely develop this art of writing answers. आपको अंतर दिख भी रहा होगा। अ, मैंने कई, अ, ग्रुप में भी आंसर पढ़े, जैसे कौशल बर्नवाल करके, अ, आंसर लिखती हैं, एक लड़की है और बहुत अच्छे आंसर लिखती है वो, मतलब, अ, डेवलप कर रही है, she is developing the, मैंने चेंजेस देखे हैं आंसर राइटिंग में बहुत लोगों के। तो कीप राइटिंग दैट, आपको धीरे धीरे चेंजेस देखने को मिलेंगे भी। आगे मूव करते हैं, यहाँ पे, अ, न्यूज़ एनालिसिस पार्ट में आते हैं। Now let's come to the news analysis part. तो पहली जो न्यूज़ है वो है the latest edition of MSC. MSC क्या है? Munich Security Conference. Munich Security Conference is MSC. And, uh, अब बेसिकली Munich Security conference के बारे में आपको बता देता हूँ मैं। Munich Security conference एक एनुअल कॉन्फ्रेंस है on international security policy that has been held in Munich, जो कि जर्मनी में है, सिंस 1963। तो 1963 से Munich Security conference जो है वो एनुअल कॉन्फ्रेंस के रूप में होती आ रही है, और it's a international security policy conference जो कि, अ, म्यूनिख बवारिया जर्मनी में हुई है, अ, सिंस 1963।
It brings together the head of the state, diplomats and business leaders from the world lead, world leading democracies for 3 days for meetings and presentations. तो यहाँ पे वर्ल्ड के जितने भी लीडर्स हैं, डिप्लोमेट्स हैं, बिजनेस लीडर्स हैं, वो आते हैं 3 दिनों के लिए और यहाँ म्यूनिख के इस कॉन्फ्रेंस में बैठ करके डिस्कस करते हैं क्या। अब ये इंपॉर्टेंट टाइम इसलिए है क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, आप लोगों को पता होगा कि यूक्रेन में जो अटैक चल रहा है तो यूक्रेन ने मदद मांगी है from these world leaders and all, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट जाता है। Munich Security conference याद रखिएगा 1963 से। And, uh, it has played a very important role also, uh, by exchanging the views, exchanging the ideas and security related जो decision making है उसमें काफ़ी important role ये Munich Security Conference play करता है। It was founded in 1963, 1963 में बना था। And ये तब सोचा गया था कि it will discuss the threats and dangers in an informal setting. Basically इसका एम क्या है कि इनफॉर्मल सेटिंग में बैठ करके, इनफॉर्मल सेटिंग में बैठ करके जो थ्रेट्स हैं वर्ल्ड को उसको डिस्कस करना, उसके रिगार्डिंग सोल्यूशंस निकालने की कोशिश करना, ठीक है ना। ऑब्वियस सी बात है कोल्ड वर्क वॉर के टाइम पे ये, ये स्टार्ट हुआ था जब वर्ल्ड डिवाइडेड था आपके कम्युनिस्ट और कैपिटलिस्ट नेशंस में, जिसमें कि रशिया एक ब्लॉक को लीड कर रहा था यूएसएसआर के नाम से, और इस समय अमेरिका लीड कर रहा था, जो कैपिटलिस्ट नाटो कंट्रीज थी उनको लीड कर रहा था, है ना। एक क्वेश्चन आप लोग के लिए और मैंने हिस्ट्री का ही उठाया है, तो आप लोग इसका आंसर करने की कोशिश करिएगा। आ, इसका आंसर मैं आपको बताऊंगा नहीं, आ, कल बता दूंगा, बल्कि आज आप लोग इसको आंसर करने की कोशिश करिएगा। What was the immediate cause for Ahmad Shah Abdali to invade the and fight the third battle of Panipat? आपको बताना है कि थर्ड बैटल ऑफ पानीपत जो अहमद शाह अब्दाली ने लड़ा था उसका मेजर इमीडिएट रीजन क्या था। फर्स्ट है he wanted to avenge the expulsion by Marathas of his viceroy Timur Shah from Lahore. Second है the frustrated governor of Jalandhar Adina Beg Khan invited him to invade Punjab. Third है he wanted to punish the Mughal administration for non payment of the revenues of the Chahar, Chahar Mahal. And fourth is the he wanted to annex all the fertile plains of Punjab upon up to borders of Delhi to the kingdom. ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, अगर आप लोग आंसर कर सकें तो, अगर आपने ढंग से थोड़ा बहुत भी पढ़ा होगा तो आप इसका आंसर कर लेंगे। अगला जो पॉइंट है वो है UNEP के regarding United Nations Environment Programme. अब देखो यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने गवर्नमेंट्स को एक फार्मूला दिया है, बोला है कि भैया फायर रेडी फार्मूला अपनाओ। फायर रेडी फार्मूला क्या है ये fire ready formula? Fire ready formula का मतलब ये है कि उनका ये कहना है UNEP का कि आगे आने वाला जो समय है उसमें फॉरेस्ट फायर्स और ज़्यादा बढ़ने वाले हैं। आगे आने वाले समय में फॉरेस्ट फायर्स बहुत ज़्यादा बढ़ने वाले हैं, ऐसे में आपको फायर रेडी होना पड़ेगा। You have to be fire ready for that in order to face that. तो इसके लिए क्या करना है, जो फॉर्मूला है वो ये है कि 66% जो स्पेंडिंग होनी चाहिए वो प्लानिंग, प्रिवेंशन और प्रिपेयर्डनेस एंड रिकवरी में होनी चाहिए, और रिमेनिंग अकेला 34% रिस्पॉन्स में होना चाहिए। क्या क्या? 66% आपका planning, prevention, preparedness and recovery में होना चाहिए, एंड रेस्ट जो 34% है वो रिस्पॉन्स में होना चाहिए। तो this is basically the formula.
Fire ready formula 66% आपको planning, prevention, preparedness and recovery में करने का, एंड रिमेनिंग जो 34% है वो रिस्पॉन्स में स्पेंड करने का, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। Then UNEP की रिपोर्ट ने बेसिकली यही प्रोजेक्ट किया कि नंबर ऑफ वाइल्ड फायर्स जो हैं वो इंक्रीज होंगे by up to 14% by 2030, 2030 तक ये 14% से बढ़ जाएंगे, है ना। ऑब्वियस सी बात है, ग्लोबल वार्मिंग, टेम्परेचर राइजिंग, ये सारी चीज़ उसके रीजंस हैं। UNEP के बारे में अगर आपको बताऊं मैं तो UNEP एक रिस्पॉन्सिबल है for coordinating responses to environmental issues. Environmental issues से रिगार्डिंग जो भी रिस्पॉन्स होता है उसको कोऑर्डिनेट करने का काम UNEP का है। दूसरा याद रखिएगा कि ये 1972 में स्टॉकहोम में जो एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, तब इसको बनाया गया था, ठीक है ना। Established by Maurice Strong, Maurice Strong जिसके फर्स्ट डायरेक्टर भी थे, उन्होंने उसको बनाया था United Nation Conference on Human Environment in Stockholm 1972। 1972 की स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस के बाद इसको बनाया गया था बाय मॉरिस स्ट्रॉन्ग। एंड इसका मैंडेट है to provide leadership, scientific solutions develop करना, सोल्यूशंस देना, इंक्लूडिंग क्लाइमेट चेंज से रिगार्डिंग, टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम से रिगार्डिंग, ग्रीन इकोनॉमिक डेवलपमेंट से रिगार्डिंग। अब बहुत सारे अलग अलग कहना चाहिए UNEP जो है वो होस्ट करते हैं secretariat of several multilateral environmental agreements and research bodies. तो बहुत सारे जो मल्टीलेटरल इन्वायरमेंट एग्रीमेंट्स और रिसर्च बॉडीज हैं उनके सेक्रेटेरिएट ये होस्ट करते हैं, जैसे CBD convention on biological diversity हो गया, मीनामाटा कन्वेंशन जो मरकरी से रिलेटेड है ना, मीनामाटा जर्मन जापान की एक जगह, याद रखिएगा, मीनामाटा कन्वेंशन जो है मरकरी के आउटब्रेक से रिलेटेड है, जापान की एक जगह है। Then convention on migratory species जो है आपका CMS जिसको हम बोलते हैं, है ना, बॉन कन्वेंशन। Then आपका convention on international trade in endangered species of wild flora and fauna, ये साइट्स हो गया, तो इन सब के सेक्रेटेरिएट को होस्ट करने का काम करता है, ठीक है ना। 1988 में याद रखिएगा, 1988 में world meteorological organisation WMO, world meteorological organisation और UNEP दोनों ने मिल करके एस्टैब्लिश किया था IPCC। याद रखेगा IPCC यानी कि intergovernmental panel on climate change. याद रखेगा this is very very important, क्योंकि आज IPCC भी न्यूज़ में था, वहाँ पे मैं आपको ये चीज़ बताता ही, तो आज पहले ही सुन लो ये चीज़। 1988 में वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन और UNEP ने एस्टैब्लिश किया IPCC। IPCC का आपको पता है ना, असेसमेंट रिपोर्ट जो निकालता है अलग अलग, तो याद रखेगा UNEP एक इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी है of the global environment facility as well, and अलग अलग जो फंड रिलेटेड जो चीज़ें हैं इम्प्लीमेंटेशन के लिए अलग अलग प्रोटोकॉल्स के, फॉर एग्जांपल मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के, उन सबको भी ये बेसिकली इम्प्लीमेंट करने के लिए एजेंसी है। तो बेसिकली आपको जो फैक्ट याद रखना है, WMO वाला तो जरूर याद रखिएगा कि WMO और UNEP ने मिलकर के 1988 में आई, आई, IPCC बनाया था, है ना, तो ये आपको याद रखना है। आगे जो मैं आपको न्यूज़ बता रहा था कि IPCC आज न्यूज़ में भी था, IPCC warns of multiple climatic hazards. तो यहाँ पे IPCC यानी कि intergovernmental panel on climate change, तो यहाँ पे उन्होंने कहा कि नेक्स्ट टू डिकेड्स में जो ग्लोबल वार्मिंग टेम्परेचर है 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड का वो टच हो जाएगा।
एंड इसको एक्सीड भी कर सकता है ये। तो IPCC का कहना है कि इस कारण से बहुत सारे जो, अ, क्लाइमेट्स हैं, ह्यूमन इंड्यूस्ड क्लाइमेट कहना चाहिए, वो, अ, वर्ल्ड को फेस करना पड़ सकता है because of the rising temperature and all, ठीक है। IPCC के बारे में बात करूँ तो it is an international body for assessing the science related to climate change. Climate related change related सारी चीज़ें जो है उसकी टेक्निकल बॉडी यही है IPCC. अ, 1988 में वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन और UNEP ने मिलकर के इसको बनाया था। IPCC, अ, रिसर्च करता रहता है कंटिन्यूसली और उसकी रिसर्च के बेसिस पे, अ, असेसमेंट रिपोर्ट्स निकालता है। याद रखिएगा, असेसमेंट रिपोर्ट्स निकालता है, अ, ठीक है ना। IPCC एक असेसमेंट रिपोर्ट निकालता है और अभी 5 असेसमेंट रिपोर्ट्स ये प्रोड्यूस कर चुका है। पहली जिसमें से 1990 में आई थी। याद रखिएगा IPCC ने 5 असेसमेंट रिपोर्ट्स निकाल ली हैं अभी तक, जिसमें से फर्स्ट जो थी वो 1990 में आई थी और फिफ्थ असेसमेंट रिपोर्ट जो थी वो 2014 में आई थी, 2014 में आई थी, ठीक है ना। तो I hope you got clarity regarding that as well, आपको समझ में आ गया होगा। आगे मूव करते हैं, यहाँ पे एक दो आर्टिकल्स और हैं, मैं आपको बता देता हूँ। अ, यहाँ पे तो ऐसी कोई न्यूज़ नहीं है वैसे, लास्ट में मूव करते हैं, let's move to the last parts. काफ़ी इंपॉर्टेंट आज का पेपर है वैसे। Finlandisation, now this is what is finlandisation. देखो अपन सीधे मुद्दे पर उतरते हैं कि finlandisation है क्या। तो देखो यहाँ पे लिखा है the term finlandisation can largely be seen to mean that a smaller power bows down in front of a larger power to safeguard its titular independence. याद रखेगा, when a smaller power bows down in front of a larger power to safeguard its titular independence. जब एक छोटी पावर एक बड़ी पावर के सामने, अ, झुक जाए, क्योंकि वो पुष्पा तो है नहीं कि झुकेगी नहीं, है ना, तो वो झुक जाती है। तो smaller power bows down in front of a larger power to safeguard its titular independence, ठीक है ना। देन ये इसको बोलते हैं finlandisation. और अभी जैसे finlandisation ऑफ यूक्रेन कहा जाता है कि finlandisation ऑफ यूक्रेन के कारण ही ये आज जो चीज़ें हो रही हैं यूक्रेन में, उसका रीज़न finlandisation ऑफ यूक्रेन ही है, है ना। अब यहाँ पे finlandisation ऑफ यूक्रेन और finlandisation कहा क्यों जाता है, तो एक्चुअली में इसका रीज़न फिनलैंड से रिलेटेड है। अगर आप देखें फिनलैंड एंड स्वीडन जो है, फिनलैंड आपको पता है कि, अ, रशिया के साथ बॉर्डर शेयर करता है। Let me show you the map as well, आपको, अ, दिमाग में आएगा नहीं ऐसे नहीं तो। ये देखो आप लोग मैप, ये रशिया दिख रहा है आपको, this is, this is your Russia, Russia वाला पोर्शन है ये। और यहाँ पर आप देखो तो ये आपको देखो पूरा, अ, ये फिनलैंड वाला region, this is the Finland वाला रीजन है ना। और यहाँ पे फिर स्वीडन है, फिर यहाँ पे नॉर्वे है। ये तो आपको पता ना, ये स्कैंडिनेवियन कंट्रीज कहलाते हैं, these are known as the Scandinavian countries, Scandinavia बोलते हैं इसको। तो आपको ये भी दिख रहा होगा कि अब जैसे नाटो वाला मुद्दा था, अभी हमने देखा यूक्रेन में, उसका रीज़न क्या था? नाटो का रीज़न यही था कि रशिया ने मना किया था यूक्रेन को कि भैया नाटो ज्वाइन नहीं करने का है आपको, क्यों? क्योंकि आप हमारे साथ बॉर्डर शेयर करते हो और हमारी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी है इस कारण से। और यहाँ पे फिनलैंड का भी बॉर्डर शेयर होता है रशिया के साथ। अगर आप क्लोजली देखें तो Finland also, uh, shares the border with Russia, है ना। यहाँ पे आपको गल्फ ऑफ बोथनिया दिख रही होगी, गल्फ ऑफ बोथनिया और यहाँ पे गल्फ ऑफ फिनलैंड है, उसके जस्ट नीचे गल्फ ऑफ फिनलैंड दिख रहा है आपको। और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा बाल्टिक सी रीजन को भी टच करता है, बाल्टिक सी को भी टच करता है ये, है ना। तो ये सारी चीज़ें याद रखना दिमाग। तो अगर यहाँ देखिए Finland and Sweden should not, should not base their security on damaging the security of other countries and their accession to NATO can be detrimental consequences. अब यहाँ पे रशिया ने एक्चुअली यूक्रेन पे अटैक करने के बाद अगली जो वार्निंग दी है वो फिनलैंड को ही दी है, ठीक है ना। तो याद रखिएगा अगली जो वार्निंग है वो फिनलैंड को दी गई है रशिया द्वारा, और कहा है कि आप गलती से भी अपनी जो सिक्योरिटी है वो उस पर बेस्ड ना करें, मतलब कि you should not base your security in NATO and all. अगर आप उस पर बेस्ड करते हैं तो आप हमारे दुश्मन माने जाएंगे ऐसे में, है ना। और ये चीज़ यहाँ पे रुके। अब एक चीज़ याद रखेंगे, फिनलैंड अभी मेंबर नहीं है, that, that is the thing. आपको अगर दिमाग में इसको रखना पड़ेगा ये चीज़, वैसे आप याद रखिएगा कि नाटो का भी मेंबर फिनलैंड नहीं है, है ना। और ऐसे में अगर वो मेंबरशिप की तरफ जाता है तो that can become very detrimental, ऐसा अफ्रीका, ऐसा रशिया ने कहा है। Now it is, it is Sweden that, अब स्वीडन का क्या कहना है, स्वीडन और फिनलैंड का ये कहना है कि, स्वीडन का ये कहना है Sweden will independently decide on the security policy. Sweden ने कहा है कि हम इंडिपेंडेंटली डिसाइड करेंगे अपनी सिक्योरिटी पॉलिसी को, एंड बेसिकली मॉस्को के फेवर में हमेशा रहता है कौन, फिनलैंड रहता है, फिनिश गवर्नमेंट रहता है फेवर में। और दूसरा जो स्वीडन गवर्नमेंट है उसने थोड़ा अलग से आंसर किया है, ठीक है, आप देख सकते हैं। आ, वैसे ओवरऑल जो Finlandisation की शुरुआत है बहुत पहले से है। Finlandisation जब शुरू हुआ था, जब कोल्ड वॉर के टाइम पे फिनलैंड ने नाटो नहीं ज्वाइन किया था, फिनलैंड ने कोल्ड वॉर के टाइम में नाटो नहीं ज्वाइन कहा किया था। बेसिकली उन्होंने फिन्नो सोवियत ट्रीटी 1948 में साइन कर ली थी। इस फैक्ट को लिख लो, याद रखिएगा, फिन्नो सोवियत ट्रीटी जो थी 1948 में उन्होंने साइन कर ली थी और उन्होंने नाटो नहीं ज्वाइन किया था, इसीलिए Finlandisation शब्द की शुरुआत हुई थी, याद रखना इस चीज़ को। और इसके बाद आ, वैसे तो फिनलैंड यही क्लेम कर रहा था कि हम अपनी डोमेस्टिक पॉलिसी अपने से करते, लेकिन कहा जाता है कि 1948 के टाइम में they were very much influenced by the USSR and that is the reason why कि वो नहीं चाहते थे कि कोई उनका नुकसान हो, है ना। रिलेशन थोड़ा ख़राब हुए जब नाइट, नाइट फ्रॉस्ट क्राइसिस आए 1958 के। याद रखिएगा नाइट फ्रॉस्ट क्राइसिस, अगर आपको अभी टर्म पूछे, ये सब टर्म्स इसीलिए मैं बताता हूँ आपको। तो नाइट फ्रॉस्ट क्राइसिस याद रखिएगा 1958 के क्राइसिस है, जब मॉस्को ने रिफ्यूज किया to accept a social democrat Karl August Fagerholm as the prime minister of Finland. तो यहाँ पे 1958 में द नाइट फ्रॉस्ट क्राइसिस हुए 1958 के, जब मॉस्को ने फिनलैंड के डेमोक्रेट कार्ल ऑगस्ट फैगरहोम को एक्सेप्ट नहीं किया as the prime minister of Finland. तो that was the thing which was important, आपको ये चीज़ याद रखनी है।
है ना। तो अपन ने Finlandisation का टर्म देख लिया, फिर हमने ये देख लिया कि फिनो सोवियत ट्रीटी के बारे में देखा, एंड then हमने देखा finally night frost crisis and all. Finlandisation तो आपको अच्छे समझ में आ गया। अब यहाँ पर कह रहे हैं कि जैसे अगर हम जैसे अभी और कहाँ कहाँ ये सब चीज़ चल रही है, जैसे ताइवान में एक चीज़ हमने देखने को मिला है, ताइवान में अगर यही चीज़ होती है कल को चाइना एग्रेसिव हो जाता है तो क्या हो सकता है, क्या पॉसिबिलिटीज़ है। तो ऐसे में ऑथर कहता है कि भैया जब अमेरिका यूक्रेन की मदद करने नहीं उतरा तो बड़ा मुश्किल है कि कल को ताइवान के साथ कुछ होता है तो ताइवान की मदद करने उतरेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी, पहले से असर्टिव होना पड़ेगा अपनी डेमोक्रेटिक अपनी फॉरेन पॉलिसी में। ये, ये सारी चीज़ें ऑथर ने यहाँ पे बताई। तो I hope you got clarity regarding that. ये तीनों चीज़ें आपको समझ में आ गई कि नहीं आ गई, बस सिंपल से ये समझना है ना। अगला जो टॉपिक है वो है, अ, अ, five hundred million dollar M C C grant. अब ये क्या है, एम सी सी ग्रांट क्या है? एम सी सी आपका मतलब क्या होता है? Millennium challenge corporation. याद रखिएगा Millennium challenge corporation. सबसे पहले तो ये लिख लो आप, एम सी सी ग्रांट लिख लो, आप लोग नोट्स ऐसे ही बनाओ, एम सी सी ग्रांट लिखो, उसका फुल फॉर्म लिखो Millennium challenge corporation, ठीक है ना। आपने लिखा Millennium challenge corporation. अब देखते हैं कि ये है क्या। ये एक्चुअली में एक independent US foreign aid agency है। Millennium challenge corporation एक independent US foreign aid agency है, ठीक है ना। Independent US foreign aid agency है जो कि 2004 में स्टैब्लिश हुई थी। It was established in 2004। It's a independent US aid agency. Aid agency मतलब it, it is giving aid to other countries, other po-, uh, poor, poor countries and all, है ना। And it was established in 2004। जब ये एस्टैब्लिश हुई थी 2004 में तो इसका एम क्या था? It was the aim was to reduce the poverty, to improve the economic growth and to strengthen the institutions. Three aims were there. First was improving the economic growth, reducing the poverty and strengthening the institutions and all, ठीक है ना। <clears throat> एंड कहाँ पे ये सब था? लोअर मिडिल इनकम कंट्रीज में, and it was basically the countries were selected through a selection process and all, है ना। अब यहाँ पे <clears throat> एमसीसी को प्रपोज किया गया था जॉर्ज बुश एडमिनिस्ट्रेशन के टाइम में, पोस्ट 9/11 टेररिस्ट अटैक, ठीक है ना। And this was to counter the global poverty and international terrorism and all. Now MCC जो है कंट्रीज को सेलेक्ट करता है और उसके बेसिस पे वो तीन फॉर्म्स में असिस्टेंस प्रोवाइड करता है। It provides the assistance in three forms. The first is the compacts, the meaning the large 5-year grants. Second is the concurrent com- compacts, means the grants that are provide that pro- promote cross-border economic integration. And third is the threshold programs. ठीक है ना? These are the three programs. First is the compacts program, meaning large 5-year grants. Second is the concurrent compacts, यानी कि grants that promote cross-border economic integration. And third is the threshold program, which are smaller grant aimed at policy reforms. ठीक है ना? These are smaller grants.
Nepal has qualified for the compact grant, ठीक है ना, कॉम्पैक्ट ग्रांट। और ऐसे में, अब बैकलैश क्यों, क्या होता है बेसिकली, तो होता ये है कि एक्चुअली में ऐसी कोई कंडीशन नहीं रहती है इस लोन की, इस ग्रांट की कोई कंडीशन नहीं रहती है, it is condition less and repayment भी नहीं करना है, कुछ नहीं करना है आपको। तो ऐसे में नेपाल, लेकिन एक चीज़ इंपॉर्टेंट है इसमें कि आपको पहले अपनी पार्लियामेंट के थ्रू इसको पास करना पड़ता है। तो जैसे नेपाल में अभी नेपाल को अट्ठाईस तक का इन्होंने टाइम, टाइम दिया था, डेडलाइन दिया था, जिसमें फिर सत्ताईस फरवरी को फाइनली नेपाल ने इसको पास किया। Nepal finally passed this in on twenty seventh of February and all, ठीक है ना। अब दिक्कत क्या हो रही है, दिक्कत ये हो रही है कि ये कहा जाता है कि वैसे कोई कंडीशन नहीं है और ये डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए रहता है, जैसे कि power projects and all, electricity का डेवलपमेंट खूब होगा और एनर्जी ट्रांसमिशन लाइंस बनाई जाएंगी, ये सब बनाया जाएगा और नेपाल को पावर इंडिपेंडेंट बनाया जाएगा and cross border electricity trade होगा इंडिया के साथ, ये सारी चीज़ें होगी। लेकिन एक दिक्कत ये है कि इसमें एक कंडीशन है कि ये बाकी सारे लॉज के ऊपर प्रिवेल करेगा। Section 7.1 of the agreement says it will prevail over the domestic laws of Nepal and section 6.8 grants immunity to MCC staff, ठीक है ना। तो बाकी लॉज पे प्रिवेल करना और जो सिक्स, सेक्शन 6.8 है वो है एमसीसी स्टाफ को इम्यूनिटी प्रोवाइड करना, ठीक है ना। तो ये दो चीज़ें हैं। अब देखो इस पर इसका बैकलैश क्यों चल रहा है, बैकलैश इसलिए चल रहा है क्योंकि इसको एंटी चाइना माना जा रहा है कि एक चा-, चाइना के अगेंस्ट एक फोर्स तैयार कर रहा है यूएसए, और हो सकता है कि नेपाल अगर इसको ज्वाइन करे तो नेपाल चाहता नहीं कि वो इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी का हिस्सा बने, बट चूंकि एमसीसी में क्लियर कट लिखा गया है कि ये एमसीसी जो है वो आईपीएस यानी कि इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी के अंतर्गत का ही मुद्दा है, तो इस कारण से नेपाल में काफ़ी बैकलैश है इसको लेकर के। इसके अलावा कई लोग इसको कह रहे हैं कि अमेरिका का ये बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, ये अमेरिका का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव एक तरीके से, और ऐसे में अगर सारे लॉज को ओवरराइड कर देगा यहाँ का लॉ तो ऑब्वियसली बात है ये वहाँ के ओ बी ओ आर के लॉज को भी ओवरराइड कर देगा अगर वो ज्वाइन करता है तो, है ना। एंड ये सारी चीज़ें तो है इम्पोर्टेंट है। एंड नेपाल ने साइन किया था ओ बी ओ आर 2016 में, ये भी आपको पता होना चाहिए, 2016 में ऑलरेडी ज्वाइन किया हुआ था, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ऐसे में बन जाता है, इसीलिए इसका काफ़ी बैकलैश भी चल रहा है। Land protest over Deucha Pachami coal block, तो याद रखिएगा ये कोल ब्लॉक है देवचा पचामी ब्लॉक। कहाँ का है ये कोल ब्लॉक? ये आपका बीरभूम डिस्ट्रिक्ट, आपका ये वेस्ट बंगाल रीजन का, it is located in the West Bengal region, West Bengal में है लोकेटेड। एंड देवचा पचामी ब्लॉक का एक ये one of the largest blocks है, not one of the largest, it is the largest I think coal block in India, है ना। तो ये भी आपको यहाँ शायद लिखा हुआ है, the state government is planning to start mining at Deucha Pachami coal block, considered to be the largest coal block in the country. ये पूरी कंट्री का लार्जेस्ट कोल ब्लॉक कंसीडर किया जाता है देवचा पचामी ब्लॉक। एंड इसके reserves around 1198 million tons of coal and 1400 million cubic metres of basalt इसमें यहाँ के वो है। एंड uh, ऐसे में लोग इसका अपोज क्यों कर रहे हैं? अपोज कर रहे हैं लैंड के रिगार्डिंग, क्योंकि इसमें जो लैंड है लगभग जो इसका टोटल लैंड है उसमें से 300 जो है एरिया लगभग 300 एकर्स जो है वो फॉरेस्ट एरिया है और ट्राइबल्स को काफ़ी नुकसान होगा इससे, ये सारी चीज़ें मानी जा रही हैं। इन्वायरमेंटलिस्ट ने भी, एक्सपर्ट्स ने भी इसको अपोज किया। तो I hope you got clarity regarding that कि क्यों ये न्यूज़ में है। अगला जो टॉपिक है वो है former banker Madhabi Puri Buch. Madhabi Puri Buch याद रखिएगा name, the Madhabi Puri Buch, she has became the first women director of SEBI, है ना, new chairperson of SEBI, first appointed new chair first appointed women head of capital market regulator SEBI, ठीक है ना। ये आपको याद रखना है कि first women head of market regulator SEBI. और सेबी का मतलब आपको पता है securities and exchange board of India, हम सब जानते हैं securities and exchange board of India. ये स्टैब्लिश हुई थी एक स्टैट्यूटरी बॉडी के रूप में 1992 में, है ना। Securities and exchange board of India act आया था 1992 में तब। वैसे अगर हम देखें सेबी को तो पहले ही कॉन्स्टिट्यूट हो गई थी 1988 में, लेकिन तब रेगुलेटरी नहीं थी, तब तब स्टैट्यूटरी नहीं थी, स्टैट्यूटरी बनी है 1992 में आकर के। हेडक्वार्टर इसका मुंबई में सिचुएटेड है, ये भी याद रखिएगा। रीजनल ऑफिस के अहमदाबाद, कोलकाता, चेन्नई और दिल्ली में सिचुएटेड है। पहली विमेन चेयरपर्सन इसको मिली है और इनका नाम है Madhabi Puri Buch, she is the one. I hope you will remember it. आपके लिए आज का एक सवाल है कि आप मुझे आठ कोर सेक्टर्स के नाम लिख करके बताइए कमेंट सेक्शन में, आठ कोर सेक्टर्स के नाम, ठीक है ना। Write down the name of eight core sectors. आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स है जिनके बारे में हमको डिस्कस करना है। You can move ahead. IPCC का मैंने आपको ऑलरेडी न्यूज़ बता दिया है। एडिटोरियल पार्ट पे आते हैं। The silver line project is not a vanity project. अब यहाँ पे ऑथर ने यहाँ पे silver line project की तारीफ करते हुए दो तीन चीज़ें कही हैं, मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली बात तो ये लगभग 530 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करेगा, तिरुवनंतपुरम से लेकर के कासरगोड डिस्ट्रिक्ट है, तिरुवनंतपुरम से लेकर के कासरगोड। अब ऑथर ने कहा कि कई लोग बोलते हैं कि भैया इसका यूज़ नहीं है, इसका यूज़ नहीं है, इसका यूज़ नहीं आएगा। तो ऑथर ने एग्जाम्पल दिया 1964 की शिनकानसेन का, जो कि पहली कहना चाहिए हाई स्पीड रेलवे थी जो कि जापान में आई थी, शिनकानसेन, शिनकानसेन जापान में। तो ऑथर ने कहा कि भैया जापान में उस समय तो आप देखा होगा 1964 के टाइम पे जस्ट वो वर्ल्ड वॉर से उभरे भी नहीं थे पूरी तरीके से, न्यूक्लियर बॉम्ब का अटैक हुआ था, फिर भी उन्होंने high speed railway project start किया, तब भी यही कहा गया था यूज़ नहीं होगी। बट अगर आपने देखा हो कि जापान का जो इकोनॉमिक रिसर्जेंस है उसमें हाई स्पीड रेलवे का काफ़ी इंपॉर्टेंट है, because time is money basically. और यहाँ पे 12 घंटे का डिस्टेंस अगर 4 घंटे में होगा, तेरह में से 11 डिस्ट्रिक्ट अगर जुड़ रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है it will definitely help in lot of other things and all. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एडवांटेज होगा हाई स्पीड रेलवे का। दूसरा उन्होंने कहा इकोनॉमिक ग्रोथ, ग्रोथ को डिस्पर्स करने के लिए ऑब्वियसली बात है जैसे इंप्लॉयमेंट लाएगा, प्रोडक्शन लाएगा, बहुत सारी चीज़ें होंगी जो कि यहाँ पर लेकर के आएगा, सॉफ्ट पावर में इंक्रीज होता है, तो ये सारी चीज़ें बेनिफिट्स आपको अलग से देखने को मिलेंगे ही।
तीसरा जो है डिबेट चलता है, कई बार इकोनॉमी और एनवायरनमेंट का डिबेट चलता है। तो ऑथर ने कहा देखो हो सकता है कि स्टार्टिंग में जब सेटअप कर रहे हो तो ये इन्वायरमेंटली लोगों को लगे कि हाँ यार फॉरेस्ट कहीं जा रहा है, कहीं कुछ जा रहा है, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म में आप देखो ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट का मीडियम है, अगर लोग अपनी अलग अलग गाड़ियाँ नहीं लें अपनी, तो बाद में ये कहीं ना कहीं उसको वो भी तो करेगा ना, उसको कम भी तो करेगा, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का मीडियम है तो। तो यहाँ पे होता है कई बार हम किसी प्रोजेक्ट को बहुत ज़्यादा उसको थ्रैश करते हैं, बैश करते हैं, लेकिन बाद में हो सकता है कि वो ज़्यादा अच्छा निकले, है ना। It can carry more than a million passengers a day, है ना। It will reduce the pollution and carbon emissions that way. तो दूसरे तरीके से ये पोल्यूशन को, कार्बन एमिशन को कम करेगा। तो ये एक इसका और एडवांटेज रहेगा जो ऑथर ने यहाँ बताया। बाकी डिसएडवांटेज आप सबको पता है, ट्राइबल्स को नुकसान है, वहाँ का लैंड जाएगा, ये है फॉरेस्ट एरियाज, क्लाइमेट, ये सब एमिशंस एंड ऑल, है ना। लॉन्ग टर्म में अगर अच्छा नहीं होता क्या हुआ। Ukraine situation India's national interest. अब यहाँ पे एक बहुत अच्छा पॉइंट यहाँ पे सुब्रमण्यम स्वामी जी ने बताया। देखो एक्चुअली दो आर्टिकल जो ऊपर के हैं ना, ये दोनों ही रशिया ने जो किया है यूक्रेन के ऊपर अटैक, उसके अगेंस्ट ही है। तो पहले मैं पहला आर्टिकल बताता हूँ, फिर दूसरे आर्टिकल का एक बहुत अच्छा पॉइंट बताऊंगा मैं। तो पहला आर्टिकल जो है इसमें ऑथर ने बताया कि कौन कौन से इंटरनेशनल लॉज हैं जिनको ब्रेक किया है रशिया ने। तो सबसे पहले ऑथर ने बताया कि जो यूएन चार्टर है उसका सेक्शन, उसका जो आर्टिकल टू है, यूएन चार्टर का आर्टिकल टू, उसका क्लॉज क्लॉज फोर जो है वो बहुत ही वो उसको वायलेट किया गया है यूएन चार्टर का। ये देखो article two clause four of the UN charter है ना, by undermining the Ukraine territorial integrity. तो इसमें लिखा है कि कोई भी नेशन फोर्स या फोर्सफुली टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को ब्रेक नहीं करेगा। लेकिन अब व्लादिमीर पुतिन क्या बोलते हैं, व्लादिमीर पुतिन खुद को डिफेंड कैसे करते हैं, वो कह रहे हैं कि आर्टिकल 51 जो यूएन चार्टर का है वो कहता है कि इनहेरेंट राइट ऑफ इंडिविजुअल और कलेक्टिव सेल्फ डिफेंस। उन्होंने कहा कि हम इंडिविजुअल और कलेक्टिव सेल्फ डिफेंस में ऐसा कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि देखो हुआ क्या, रशिया ने जब अटैक किया ना उसके दो दिन पहले उन, उन्होंने फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन की लुहांस्क और ये आपके जो वो वाला रीजन है, दोनेत्स्क वाला रीजन है, है ना। और यहाँ पर ये अड़ंगा लगा दिया कि यूक्रेन जो है वो फोर्स यूज करती है लुहांस्क और दोनेत्स्क में, और चूंकि हमारी फ्रेंडशिप ट्रीटीज ने हम उनके ऊपर अटैक कर सकते हैं, ठीक है ना। तो basically that is the thing. तो यहाँ पर उन्होंने right to self collective self defence का आर्टिकल 51 का जिक्र करके, लेकिन असलियत क्या है कि यूक्रेन ने कोई अटैक तो किया नहीं, तो वहाँ पे इस तरह के कैसे वॉयलेशन हो गया, जब आर्टिकल 51 खुद कहता है कि जब तक वो इंटरनेशनली इस तरीके से डिसप्रपोर्शनेट एक्शन नहीं ले सकते आप सेल्फ डिफेंस में, है ना। मतलब इस तरीके से नहीं ले सकते कि दूसरे ने अटैक ही नहीं किया और आपने कर दिया। अगर किसी ने अटैक किया तो हाँ फिर आप यूज कर सकते हैं फोर्स को, लेकिन वैसे नहीं कर सकते। दूसरा जो उन्होंने बोला कि international criminal court Rome Rome statute जो है वो article eight B I S two में ये कहता है कि an act of aggression means any use of force against the sovereign territorial integrity और political independence of another state. तो ऑब्वियस सी बात है ये एक एग्रेसर स्टेट के रूप में आया है, है ना। लेकिन चूंकि आईसीसी जो है it is unable to exercise the jurisdiction unless both the aggressor and victim are party to the Roman statute. तो आईसीसी तब तक, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट जो है, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट, वो तब तक नहीं चार्ज कर सकती है जब तक एग्रेसर और विक्टिम दोनों ही मेंबर ना हो ये रोमन इंस्टीट्यूट के। और चूंकि रशिया एंड यूक्रेन दोनों ही पार्टी नहीं है रोमन इंस्टीट्यूट के, इसलिए इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट इनके ऊपर जुरिस्डिक्शन नहीं लगा सकती। दूसरा जो, तीसरा जो लॉजिक देते हैं व्लादिमीर पुतिन, वो कहते हैं राइट रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोटेक्ट, कि हमारी इंटरनेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोटेक्ट है वो रीजन्स को। तो अगर ये चीज़ बोलते हैं कि इंटरनेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोटेक्ट है, तो ऐसे में फिर आप ट्यूनीशिया और यूगोस्लाविया में जो अमेरिकन एक्शन है उनको क्यों मना करते हो? तो ऑथर ने कहा कि भैया आप बाकी जो अमेरिका यही चीज़ बोले, कल को कोई और कंट्री यही चीज़ करने लगे तो उसको आप वायलेट करोगे, उसको आप बोलोगे कि ये गलत कर रहा है, और वहीं पर आप अपने आप को जस्टिफाई करो। तो ये डबल स्टैंडर्ड है ये बेसिकली जो कि अपनाया जा रहा है। तो ये राइट टू प्रोटेक्ट वाला आर्ग्यूमेंट भी खारिज कर दिया ऑथर ने। लास्ट जो मैं आपको सेकंड आर्टिकल से बताना चाहता था वो बताना चाहता था ब्रिक्स में। एक्चुअली ब्रिक्स का जो न्यू दिल्ली रेजोल्यूशन हुआ था उसमें ये चीज़ कही गई थी कि टेरिटोरियल इंटीग्रिटी के अगेंस्ट आपको मतलब जो फ्रीडम वाले नेशंस हैं उनके अगेंस्ट आप फोर्स और ये सारी चीज़ें यूज़ नहीं करेंगे और पीसफुल मीन से ही कोई भी जो डिस्प्यूट है उसको रिजोल्व रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो ब्रिक्स रेजोल्यूशन जब ऑलरेडी साइन हो चुका था और जिसमें रशिया ने खुद साइन किया है, तो ऐसे में फिर उनको यूक्रेन पर अटैक नहीं करना चाहिए था, ऐसा ऑथर ने कहा है। और ऑथर ने यह भी कहा है सुब्रमण्यम स्वामी जी ने कि इंडिया को तो ब्रिक्स छोड़ देना चाहिए क्योंकि इस फाइनल चीज़ के बाद ब्रिक्स ने अपना रेलिवेंस पूरी तरीके से खो दिया है। तो BRICS has lost all its relevance, all its glory, and therefore India should not remain a part of this. तो ऑथर ने वही यहाँ पे रिमाइंड कराया है and these are the things. और लास्ट उन्होंने कहा कि इंडिया को यूएसए के साथ भी क्लियर करना चाहिए कि भाई इंडो पैसिफिक में आपके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, स्ट्रेटजीज क्या हैं, क्लियर कट करो, है ना, और बेसिकली अपने इंटरेस्ट के लिए काम करो। और these are the things which have been mentioned in these articles. I hope you got clarity overall. I hope आपको अच्छा लगा होगा। महाशिवरात्रि की आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान शिव आपको खूब सारी तरक्की दें, खूब आप लोग पढ़ाई करें। हाँ, ये मंत्र पढ़ लो, पढ़ लो, ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनात् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्। तो इस मंत्र के साथ I hope आप लोग अच्छा करें, I hope आप लोग बढ़िया से पढ़ें। That is it, that is all. जय शिव शंकर, जय भोलेनाथ। Have a nice day.